नमस्कार, मैं Alok Tiwari आपका अपने इस चैनल पर स्वागत करता हूं। और आज के वीडियो में चर्चा का विषय है किसी भी ratno ko jagrit kaise Karen, किसी भी रत्न को संस्कारित कैसे करें। इसे रत्न को संस्कारित करना, जागृत करना या प्राण प्रतिष्ठा करना भी कहा जाता है। लेकिन मैं आपको बता दूं कि कभी भी किसी भी रत्न या किसी भी माला का प्राण प्रतिष्ठा नहीं किया जाता है। यदि आप प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं तो उसमें जीव आ जाता है, उसमें जान पड़ जाती है। और यदि आप किसी की प्राण प्रतिष्ठा कर दिए और वह जीवंत रूप में आ गया तो नित्य स्नान, पूजा, भोग, प्रसाद यह देना पड़ेगा। लेकिन जब आप माला या कोई रत्न अपने पास रखते हैं, उसे संस्कारित करने के बाद भी उसका न तो पूजन करते हैं, न तो उसे भोग लगाते हैं। यदि जीव पड़ जाने के बाद आप उसे भोग नहीं देते हैं, प्रसाद नहीं देते हैं, रोज स्नान नहीं कराते हैं, तो वह एक दिन मर जाएगा। और आप मालाओं के साथ या तो रत्नों के साथ ऐसा नहीं करते हैं, इसलिए रत्न या माला को प्राण प्रतिष्ठित नहीं किया जाता है, उन्हें जागृत किया जाता है, उन्हें संस्कारित किया जाता है। प्राण प्रतिष्ठा सिर्फ मंदिर में बैठे हुए देवी देवताओं का ही किया जाता है, जिनका नित्य पूजन, अर्चन, अभिषेक, भोग, प्रसाद अर्पण करना होता है। इसलिए आप माला का कभी प्राण प्रतिष्ठा मत कीजिए, माला को सिर्फ जागृत करना होता है। इसी तरीके से रत्न का भी कभी प्राण प्रतिष्ठा नहीं करना होता है। माला और रत्न दोनों को जागृत करना होता है, संस्कारित करना होता है। आज के इस वीडियो में हम रत्न को संस्कारित करना, रत्न को जागृत करना ही सीखेंगे। लेकिन इन्हें जागृत क्यों करना पड़ता है, यह भी बात होती है कि आप ratno ko jagrit क्यों करेंगे। जब आप रत्न लेकर के आते हैं, अंगूठी भी बनवा लेते हैं, तो वे रत्न सुप्तावस्था में होते हैं, वे सोए हुए रहते हैं, उन्हें जगाना पड़ता है। जब तक वे रत्न सोए हुए होंगे, सुप्तावस्था में होंगे, तो वे किसी भी तरह का कार्य नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वे सो रहे हैं। आप ही अपने आप को देखिए, जब आप सोते रहते हैं तो आपसे कोई भी काम नहीं हो पाता है। जब आप जग जाते हैं, फ्रेश मोड में हो जाते हैं, तभी आप कोई काम कर पाते हैं। इसी तरह से रत्नों के साथ भी यही कहानी होती है कि जब तक वे सुप्तावस्था में होते हैं, सोते रहते हैं, तब तक वे अपना काम नहीं कर पाते हैं। इसलिए आप उन्हें जागृत करते हैं, उन्हें संस्कारित करते हैं। जब जागृत कर देते हैं तो वे जाग करके अपने मूल ऊर्जावान शरीर में आ जाते हैं और पूर्णतः कार्य करते हुए रत्न धारक को लाभ पहुंचाते हैं। तो आइए अब हम देखते हैं कि किसी भी रत्न को, किसी भी अंगूठी को कैसे जागृत किया जाता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि हमें किसी भी रत्न को जागृत करने के लिए किन-किन सामग्रियों की आवश्यकता होगी। आपके सामने जो समस्त सामग्रियां दिखाई दे रही हैं, इन्हीं सामग्रियों का उपयोग करके हम रत्न को जागृत करेंगे, रत्न को संस्कारित करेंगे। तो आइए देख लेते हैं ये सारी सामग्रियां कौन-कौन सी हैं। आपको एक लोटा जल लेना है, जिसका सिंचन करते हुए अपने आप को शुद्ध करना है।
एक माला लेना है, इसी माले की सहायता से जिस भी रत्न को आप जागृत कर रहे हैं उस रत्न से संबंधित ग्रह का बीज मंत्र जाप करना होगा। यह गोमुखी है जिसके अंदर डाल के माला जाप किया जाता है। एक साफ वस्त्र चाहिए जिससे आप रत्न को पोछेंगे। अष्टगंध, जल मिश्रित अष्टगंध है। कुमकुम है जिसे रोली भी कहा जाता है। प्रसाद है, इसमें मिश्री और किशमिश रखा हुआ है। एक दीपक, धूप बत्ती। लेकिन मैं आपको एक बात बता दूं कि आपको धूप बत्ती का ही उपयोग करना है, न कि अगरबत्ती का। अगरबत्ती का उपयोग क्यों नहीं करना है उसकी जानकारी भी मेरे चैनल पर वीडियो के माध्यम से उपलब्ध है। आप उसे देख सकते हैं और जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि अगरबत्ती का उपयोग पूजन में क्यों नहीं किया जाता है। इसलिए आप धूप का ही उपयोग करें, अगरबत्ती का नहीं। अक्षत, अक्षत अर्थात चावल, यह धुला हुआ सुखाया हुआ अक्षत है, चावल है। यह अंगूठी है जिसे हमें संस्कारित करना है, जागृत करना है। दो जगह आपको फूल लेना है, एक फूल पूजन हेतु और एक कटोरी में फूल और बिछा करके रखिए। इस पर हमें रत्न रखना होगा। जो रत्न जड़ित अंगूठी है इसे पूजन के समय यहाँ पर रखना होगा। पंचामृत, यदि आप पंचामृत बनाना जानते हैं तो अच्छी बात है, और मैं समझता हूं कि अधिकांश लोग शुद्ध पंचामृत बनाना नहीं जानते हैं। यदि आपको भी शुद्ध पंचामृत बनाना नहीं आता होगा तो मेरे चैनल पर उपलब्ध वीडियो देख सकते हैं जिसमें शुद्ध पंचामृत बनाने का नियम बताया गया है। वहां से जाकर के आप पंचामृत बनाना सीख सकते हैं। उस वीडियो का लिंक भी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया जाएगा। गंगा जल दो कटोरी, इन्हीं कटोरियों में हम रत्न को रख करके अभिषेक करेंगे एवं शुद्ध करेंगे। तो आइए अब हम प्रारंभ करते हैं कैसे रत्न को जागृत करना है। सबसे पहले आपको कुशा की सहायता से अपने आप को शुद्ध करना है। यदि आपके पास कुशा ना हो तो कोई बात नहीं, आप बाएं हाथ में इस तरह से जल ले लीजिए और दाहिने हाथ से इस तरीके से ढक लीजिए और उसके बाद आप मंत्र उच्चारण कीजिए। ओम अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थां गतो अपि वा यः स्मरेत पुंडरीकाक्षं स बाह्याभ्यन्तरः शुचिः। उसके पश्चात इस जल को दोनों हाथ में ऐसा लेते हुए पूरे शरीर में छिड़क लीजिए, सिंचित कर लीजिए, जिससे आप शुद्ध हो जाएंगे। इसके पश्चात आप तीन बार आचमनी कीजिए। यदि आपके पास कोई नहीं है तो स्वयं आप बाएं हाथ से इस तरह से जल दाहिने हाथ में लीजिए। ओम केशवाय नमः, ओम माधवाय नमः, ओम नारायणे नमः। अब हाथ धो लीजिए। इदं गोविंदाय नमः, इदं माधवाय नमः, इदं हस्तं प्रक्षालयति।
आइए अब हम इस विधि को प्रारंभ करते हैं जिसके माध्यम से हम इस रत्न को संस्कारित करने जा रहे हैं। सबसे पहले हम इस अंगूठी को उठा करके इस कटोरी में रखेंगे। कटोरी में रखने के बाद हम पंचामृत से इसका अभिषेक करेंगे। पंचामृत इस पर डालते हुए अभिषेक के समय आपको मंत्र पढ़ना है। ॐ पयोदधिघृतं चैव मधु च शर्करायुतं पंचामृतं मया नीतं स्नानार्थं प्रतिगृह्यताम्। इस तरह से आप इस अंगूठी का अभिषेक कर चुके हैं। अभिषेक करने के बाद आप इसे अच्छे से नहला दीजिए और यहाँ से नहलाने के बाद आपको इस खाली कटोरी में रखना है। इस खाली कटोरी में रखने के बाद इसे गंगा जल से अभिषेक कराना है, अर्थात गंगा जल से शुद्ध करना है। इसे गंगा जल से स्नान कराते हुए, शुद्ध करते हुए आपको मंत्रोच्चार करना है। ॐ सद्यो जातं प्रपद्यामि सद्यो जाताय वै नमः। भवे भवे नाति भवे भवस्व मा भवोद्भवाय नमः। ॐ मंदाकिन्यास्तु यद्वारे सर्वपापहरं शुभं तदिदं कल्पितदेवी स्नानार्थं प्रतिगृह्यतां गंगाजलं स्नानं समर्पयामि। इस तरह से गंगा जल से स्नान कराने के बाद अच्छे से धो लीजिए। अच्छे से धोने के बाद आप साफ कपड़े से इसे पोंछेंगे। एक साफ शुद्ध कपड़ा होना चाहिए, कपड़ा गंदा नहीं होना चाहिए। यह हमारा कपड़ा है जिसके माध्यम से हम लड्डू गोपाल को स्नान के उपरांत पोंछते हैं, वही कपड़ा हम यहाँ पर उपयोग में ले रहे हैं। पोंछने के बाद आपको इस कटोरी में जहाँ पर हम फूल बिछा करके रखे हैं, यहाँ पर रत्न को इस तरह से रखेंगे कि रत्न हमारी तरफ दिखाई दे। आप देख पा रहे हैं कि रत्न हमारी तरफ है। अब रत्न को यहाँ पर स्थापित करने के बाद आप संबंधित ग्रह का ध्यान करेंगे। संबंधित ग्रह, ग्रह अर्थात यहाँ पर हम लिए हैं मोती की अंगूठी, और जब मोती की अंगूठी लिए हैं तो हमें चंद्रदेव का ध्यान करना होगा। चंद्रदेव का ध्यान करने के लिए सबसे पहले हमें इस तरह से इस अंगूठी को दाहिने हाथ से स्पर्श करना होगा और चंद्रदेव का ध्यान करना होगा। ॐ भूर्भुवः स्वः यमुना तीरोद्भव आत्रेय गोत्र शुक्लवर्ण भो सोम या गच्छ या तष्ट ओम सोमाय नमः सोमम आवाहयामि स्थापयामि। इस तरह से संबंधित ग्रह का ध्यान करने के बाद आप उस ग्रह की छवि इस रत्न में निहारते हुए उनका पूजन करेंगे। तो पूजन में सबसे पहले आपको अष्टगंध का लेप लगाना होगा। आप यहाँ पर देख रहे हैं जल मिश्रित अष्टगंध यहाँ पे रखा हुआ है, आप इसका लेप करेंगे।
ओम श्रीखंड चंदनम दिव्यम गंधाढ्यम सुमनोहरम विलेपनम सुरश्रेष्ठम चंदनम प्रतिगृह्यतामः। उसके पश्चात आपको कुमकुम लगाना है। ओम कुमकुम कामना दिव्यम कामिनी काम संभवाम कुमकुमेनार्चितो मे देव गृहाण परमेश्वर। उसके पश्चात अक्षत समर्पित करना है। ओम अक्षताश्च सुरश्रेष्ठम कुमकुमाक्ताः सुशोभिताः मया निवेदिता भक्ता गृहाण परमेश्वर अक्षतं समर्पयामि। उसके पश्चात आपको फूल अर्पित करना है। ओम माल्यादीनि सुगंधीनि मालत्यादीनि वैप्रोमयानि तानि पुष्पाणि पूजार्थं प्रतिगृष्टां पुष्पं समर्पयामि श्रीचंद्रदेवाय नमः। उसके पश्चात आपको धूप दिखाना है। धूप दिखाने के लिए आप पहले धूप जला लीजिए। चूँकि धूप जलने में थोड़ा समय लगता है, माचिस से जलाने से माचिस की तीली जल्दी से जल जाने के कारण हाथ जल जाता है, इसलिए हम इस लाइटर का उपयोग करते हैं। अधिकांश लोग इस लाइटर को सिगरेट जलाने में उपयोग करते हैं और हम यहाँ पर धूप जलाने के लिए उपयोग कर रहे हैं, आप अन्यथा न लीजिएगा। धूप जलाने के बाद इस रत्न जड़ित अंगूठी को जो फूलों से सुसज्जित है, यहाँ पर आपको तीन बार, पांच बार या सात बार घुमाना है। ओम वनस्पतिरसोद्भूतो गंधाढ्यो गंधोत्तम आग्रे सर्वदेवानां धूपं प्रतिगृह्यतामः। इस तरह से पांच बार घुमाने के बाद आप इसे किसी एक जगह पर स्थापित कर दीजिए। उसके पश्चात आपको दीप दिखाना है। दीप दिखाने के लिए पहले दीप को प्रज्वलित कर लीजिए। दीप प्रज्वलित करने के बाद आप दीपक दिखाइए और दीपक दिखाने के लिए आपको हम बता दें कि सबसे पहले आपको अपना हाथ इस तरह से गीला करना है। हाथ गीला करने के बाद ही आप इस तरह से तीन बार, पांच बार, सात बार जैसा आपको उचित लगे वैसा दीप दर्शन कराइए और मंत्र उच्चारण करते रहिए। ओम साज्यं च वर्ति संयुक्तं वह्निनां योजितं मया दीपं गृहाण देवेशं त्रैलोक्यमतिरापहम्। इस तरह से दीपक दिखाने के बाद दीप को भी किनारे रख दीजिए। अब नैवेद्य, जो हम नैवेद्य यहाँ पर कटोरी में रखे हैं, इसे भी आपको समर्पित करना है।
ओम त्वदीयं वस्तु गोविंदं गृहाण परमेश्वरम आहार भक्ष्य भोजनम नैवेद्यम प्रतिगृह्यताम।
नैवेद्य अर्पित करने के बाद आपको तीन बार आचमनी करनी है।
इस आचमनी में आप उस ग्रह का मुख धुलाने का मन में भाव करते रहिएगा। इस तरह से यहाँ तक में इस रत्न का अभिषेक, पूजन, अर्चन, आराधना सब कुछ हो चुका है। इसके बाद संबंधित रत्न के स्वामी ग्रह के बीज मंत्र का 108 बार जाप करना है। अब यहाँ पर हम ले लिए हैं मोती रत्न, और मोती के स्वामी होते हैं चंद्रदेव। तो हमें चंद्रदेव के बीज मंत्र का 108 बार जाप करना होगा। उसके लिए हमें इस गोमुखी और इस माला की आवश्यकता होगी। जब भी आप कोई बीज मंत्र जाप करें तो सबसे पहले बाएं हाथ से इस तरह से सुमेरु पकड़ लें, 3 बार जल से शुद्ध करें। उसके बाद अष्टगंध या कुमकुम किसी भी एक का इस तरह से टीका लगा दें। टीका लगाने के बाद इसे गोमुखी में रखकर आप बीज मंत्र का जाप करेंगे। आपको एक बात ध्यान रखना है कि जब भी आप बीज मंत्र का जाप करें तो माला खुला हुआ नहीं होना चाहिए, माला गोमुखी के अंदर ही होना चाहिए। इस तरह से आप 108 बार अर्थात एक माला चंद्रदेव का बीज मंत्र जाप करें। और ये जरूरी नहीं है कि चंद्रदेव का ही बीज मंत्र जाप करना है, आप जिस भी रत्न को जागृत कर रहे हो, जिस भी रत्न को संस्कारित कर रहे हो, उस रत्न के स्वामी ग्रह का बीज मंत्र जाप करना है। सभी नियम वही होंगे, फर्क इतना होगा कि जिस भी रत्न को आप जागृत कर रहे हैं उससे संबंधित ग्रह का आवाहन मंत्र अलग हो जाएगा और बीज मंत्र अलग हो जाएगा। उसके अलावा सारी विधि एक जैसी है। इसके बाद 108 बार बीज मंत्र का जाप करने के बाद यह रत्न सिद्ध हो जाएगा, जागृत हो जाएगा, संस्कारित हो जाएगा और यह आपको धारण हेतु तैयार है। अब इसे आप धारण कर सकते हैं। धारण करने के पूर्व आप जिस भी उंगली में धारण करना चाह रहे हैं, अर्थात जो भी उंगली जिस भी रत्न के लिए निर्धारित है, उस उंगली को भी शुद्ध करना होगा। जैसे यहाँ पर मैं मोती लेके रखा हूँ, तो मोती के लिए कनिष्ठा उंगली होती है, सबसे किनारे वाली उंगली होती है, इसी में मोती धारण किया जाता है। तो इसके लिए आपको इस उंगली को इस तरह से 3 बार जल गिराते हुए शुद्ध करना है और थोड़ा सा अष्टगंध का टीका लगा देना है। टीका लगाने के बाद यहाँ से आप अंगूठी को उठाइए और इस उंगली में धारण कर लीजिए। इस तरह से रत्न जागृत हो जाएगा और पूर्ण रूप से प्रभावी होकर के आपको लाभ देने के लिए तैयार होगा।
आपको एक महत्वपूर्ण बात बता दूं कि रत्नों को जागृत करने के लिए जिन जिन मंत्रों की आवश्यकता होती है, यदि आपको मंत्र नहीं मालूम है, मंत्र नहीं याद हैं, तो कोई चिंता की बात नहीं है। आप मानसिक रूप से पंचामृत समर्पयामि, गंगा जल समर्पयामि, चंदनम समर्पयामि, कुमकुम समर्पयामि, धूप समर्पयामि, दीप समर्पयामि, इस तरह से बोलते जाएं।
और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सारे मंत्र भी उपलब्ध करा दिए जा रहे हैं, साथ ही सभी नौ ग्रहों के ध्यान का मंत्र एवं बीज मंत्र भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करा दिया जा रहा है, जहां से आप उस मंत्र को भी प्राप्त कर सकते हैं।
इस तरह से इस वीडियो के माध्यम से आप किसी भी रत्न को संस्कारित करना, जागृत करना संपूर्ण विधि जान गए हैं और मैं आशा करता हूं कि अब आप किसी भी रत्न को आसानी से जागृत कर सकते हैं। और यदि आप मेरे चैनल पर नए मेहमान के रूप में आए होंगे, पहली बार मेरे चैनल का वीडियो देख रहे होंगे, तो आपसे अनुरोध है कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के बटन को ऑन कर लीजिए, जिससे जब जब मेरे द्वारा वीडियो अपलोड किया जाए तो सबसे पहले सूचना आपको ही प्राप्त हो। और एक अनुरोध और है कि आप इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाइए, जिससे कि रत्न जागृत करना, रत्न संस्कारित करना सब लोग सीख सकें और रत्न को जागृत करने के बाद ही धारण करके उससे समुचित लाभ ले सकें। अब मुझे आगे दीजिए, मिलते हैं अगले किसी ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, बम बम भोलेनाथ की।